नमस्कार आप देख रहे हैं आर्वेट नियोज ख़वर मुझपफर पूर जिले से है मुझपफर पूर सहर के वाट संख्या 15 इस्थित आस्रम धाट इलाके में नदियों का जलिस्तर बढ़ने से करीब पूरा इलाका जलमग्न हो गया है जो की बूढ़ी गंड़क नदि के किनारे बसा हुआ है सडको पर करीब 3-4 फिट पानी है तो वहीं कई दर्जन घर करीब 7-8 फिट पानी से घिरे हुए है लोगों का आवागमन भी बाधित हो गया है परिवार के लोगों को पानी ने घरों में ही कैद कर दिया है नाव के सहारे लोग आवागमन कर रहे हैं लेकिन जिला प्रशाशन की ओर से अभी तक इलाके में किसी भी प्रकार की सुविधा मुहया नहीं कराए गई है यहां तक कि आवागमन के लिए नाव भी उपलब्द नहीं कराए गया है हलाकि कई मकानों के लोग मकान दूबने से पूड़े परिवार के साथ मकान छोड़ कर कहीं अन्य जगह पर चले गए हैं तो वहीं और सारे बाट से प्रभावित लोग ग्राउंड फ्लोर से सभी समाल लेकर प्रथम तल्ला या दूसरे तल्ले पर जा रहे हैं वज़ा यही है कि पानी से घिरे हुए लोग डरे सहमे हैं और साप और अन्य प्रकार के जीव जन्तू का डर सता रहा है अब देखने वाली बातिया होगी कि जीला प्रशासन आखिर कब तत्पर होती है और इस गाउं में लोगों की सहायता के लिए नाव की विवस्था करती है तरह कौसर आ रहा है इस आहा है हम लोग चार साल से रह रह है आइं पानी कब आया यह में कांदरा दिन से पानी है दिकतत हो रहे है यह फानी है क्या है वस्अ हे चया समच्पित समास्या हुए रास्ता उस्ता बंध है अज़नान कां ठीट करेंगे का सथा देखाई disfr पानी चदा है दिंग नहीं मिला पानी कॉचटा है इर वोडपर 15 दिन से है पर्सों से बहर रहा है एक महिना से है हर चीज के दिक्त हो रही है जाने आने हर चीज में घर दुआर खाना पीना कमाई दंदा सब का है दिककर जीनके जीनके है, जीनके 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 आगुगा निए आए कि आए अपने लुक न करते हैं wal hacerlo ौई नसे तबaranifs और रहे हैं यह दिखने आये तो प्रीद न रहा है अब गवर में रहें यहां से नों को अगर यहां नों कि आरा है